लेवल्स ड्रॉ किए थे एकदम परफेक्टली काम किया है। अब आज ये ब्रेक हुआ, एक अच्छा सा अप साइड में मूवमेंट है। फिबोनाची का अगर आप खींचेंगे इसके हाईएस्ट से लोवेस्ट पॉइंट को तो आप देखेंगे कि 0.6 का लेवल अराउंड इस लेवल पे है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Trend को Pakdo चैनल में। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और कुछ ना कुछ सीख रहे होंगे। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, कल के दिन हम लोगों ने इससे पहले वाले एनालिसिस में जो भी हमने NIFTY के लेवल्स ड्रॉ किए थे एकदम परफेक्टली काम किया है। अब देखिए तो अभी भी मैंने वो लेवल्स डिलीट नहीं किए हैं। आप देखिए तो इसका जैसे ही आज ये ब्रेक हुआ, एक अच्छा सा अप साइड में मूवमेंट आया और अभी भी कहीं ना कहीं स्टैंड लाइन को कितने अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है दोस्तों। तो अब आगे क्या होने वाला है, कैसे हमें TRADE_PLAN रखना है, वो सारी चीज़ों को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर से लाइक एंड subscribe करिए दोस्तों। जो ठीक है, हम अपना एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि अब NIFTY में हमें एक, एक अच्छा एक डाउनफॉल था, उसके बाद से ये धीरे धीरे करके एक ऊपर आ रहा है। अब हमें कहाँ पे एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा होगा, तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो लेवल है जो कि हमारा आजकल ये का जो हाई है, आज का हाई, ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर इस ये लेवल की बात करें तो ये लेवल अराउंड है 19,770 का दोस्तों। तो इसके ऊपर ही अगर जाता है मार्केट तो फिर हमें एक अच्छी सी अपसाइड मूवमेंट यहाँ तक के लिए एक्सपेक्ट करनी चाहिए, जो कि 19,835 का लेवल है। तो दोस्तों अब जैसे कि इसको ये मैंने इम्पोर्टेंट एक क्यों है इसमें मैं आपको ये भी बता देता हूँ। जैसे यहाँ से अगर आप फिबोनाची का अगर आप खींचेंगे इसके हाईएस्ट से लोवेस्ट पॉइंट को तो आप देखेंगे कि 0.6 का लेवल अराउंड इस लेवल पे है। आज मार्केट ने इसको ब्रेक तो किया बट कहीं ना कहीं ये दोबारा से यहाँ से गिर गया है। तो इसीलिए दोस्तों ये लेवल के ऊपर क्लोजिंग देना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं इसे मार्क कर देता हूँ। ये जो दोस्तों ये जो लेवल है इसके ऊपर क्लोजिंग 19,752 दोस्तों इसके ऊपर अगर मार्केट कल जाता है तो यहाँ से एक अच्छी हमें अपसाइड मूवमेंट दिख सकती है। तो ये ध्यान रखिएगा कि कल मार्केट हमारा, जैसे कल का हमारा TRADE_PLAN क्या होना चाहिए, अगर मार्केट यहाँ पे ही खुल जाता है और यहाँ टाइम स्पेंड करके इसको ब्रेक कर देता है तो हमें यहाँ अपसाइड के टारगेट देखने चाहिए दोस्तों। दूसरी तरफ अगर आप विक्स में ध्यान देंगे तो विक्स भी जो है हमारा अभी ट्वेल्व के नीचे चल रहा है। तो जब तक इसे ट्वेल्व के नीचे तो कहीं ना कहीं मार्केट में सेलिंग प्रेशर उतना हमें देखने को नहीं मिलेगा। जैसे ही ट्वेल्व के ऊपर जाएगा तो हो सकता है एक वोलेटाइल मूव आए, तब हमारा मार्केट अच्छे से गिर सकता है। बट अभी फ़िलहाल ऐसा कुछ भी नहीं है, तो हम अपनी एनालिसिस को बुलिश रखेंगे। दूसरी चीज़ ये है दोस्तों, जैसे अगर आप वन आवर टाइम फ्रेम में भी देखेंगे तो दोस्तों अभी हम लोग मूविंग एवरेज के ऊपर ही है, तो अभी ऐसा कोई भी सिनारियो नहीं है कि हम उसमें वो रखें। बट हाँ, यहाँ से अगर ये कल ये इस लेवल से अगर मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर आता है तो ये अच्छा प्रेशर हो सकता है, क्योंकि दोस्तों ये एक तरीके की ये फर्स्ट वेव थी, ये सेकेंड वेव थी और ये थर्ड वेव इस तरीके से बन सकती है। तो अगर ये लेवल के कल ऊपर निकल जाता है तो कहीं ना कहीं ये वाला स्ट्रक्चर फेल हो जाएगा और हम ये कहेंगे कि ये वाला जो डाउन ट्रेंड था ये अब हमारा फेल हो चुका है और अब ये अप ट्रेंड में कंटिन्यू करेगा। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब ऐसे ही बात करते हैं BANKNIFTY की। BANKNIFTY में भी दोस्तों आप देखेंगे तो हमने जो लेवल ड्रॉ किया था, जबकि देखिए एग्जैक्टली उसी लेवल से ही यहाँ से ये कितना अच्छे से सपोर्ट लेके ऊपर गया है। जैसा कि हमने आपको बताया भी था, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में ही हम लोग TRADE_PLAN करते हैं, उसको ही खोल लेते हैं। जैसे देखिए दोस्तों, यहाँ से ये जैसे ये आज मार्केट यहाँ पे खुला और खुलते ही नीचे चला गया, उसके बाद में ही नीचे गया, लेकिन कहाँ पे रुका एग्जैक्टली हमारे सपोर्ट पे जो हम लोगों ने डिस्कस किया था। और दोस्तों फिर ये फाइनली यहाँ से एक अच्छा सा अपसाइड का यहाँ पे हम लोगों को रैली मिला, जो कि हमारा दूसरा जो लेवल था उस पर ही एकदम रिस्पेक्ट किया है। और यहाँ से दोस्तों अगर कल के दिन ये फ्लैट खुल के उसके बाद ये ऊपर जाना कंटिन्यू करता है तो हमें दोस्तों यहाँ फोर थाउजेंड फाइव पैंतालीस हज़ार के जो लेवल्स हैं इस पर ही हमें ध्यान रखना चाहिए। ये हमारे लिए एक अगला टारगेट बन सकता है दोस्तों। और यहाँ से अगर ये इस वाले लो को तोड़ता है, ठीक है, forty five thousand five hundred sixty seven, ठीक है, तो इसके नीचे अगर दोस्तों यहाँ से ये इस तरीके से स्ट्रक्चर बनाता है तो यहाँ से एक अच्छा डाउनफॉल आ सकता है। तो दोस्तों कल के लिए BANKNIFTY में काफ़ी सिम-, सिंपल रहने वाला है। अगर यहाँ से ऊपर जाता है तो ऊपर के टारगेट, नीचे NIFTY में थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि NIFTY में डाउन साइड में काफ़ी सपोर्ट्स भी हैं और कहीं ना कहीं चार्ट्स को देखेंगे तो NIFTY थोड़ा सा बेयरिश है जब तक से वो लेवल क्रॉस नहीं होता जिस पर हमने डिस्कस किया। दोस्तों अब जल्दी से स्टॉक्स के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे पहला दोस्तों स्टॉक है हमारा TATAPOWER का है, इसको भी हम लोग फोर आवर चार्ट में देख लेते हैं दोस्तों, सॉरी वन, वन डे चार्ट में ही देखते हैं। इसमें एक अच्छा सा एक अच्छे से अपने ये जो एक रेसिस्टेंस के पास में है, ठीक है दोस्तों। तो अगर यहाँ से अभी यहाँ पे मैं कोई भी नेक्स्ट पोजीशन नहीं लेनी है जब तक से ये दोस्तों इस तरीके से मार्केट नीचे नहीं आता है। अगर ये नीचे आता है यहाँ पे तब तो यहाँ पे बढ़िया है, या तो ये दो तीन दिन यहाँ पे होल्ड करता है, रुकता है, तो दोस्तों तभी हमारे लिए ज़्यादा अच्छा हो सकता है, क्योंकि ये कि सिंगल कैंडल काफ़ी बड़ी बनी। हालांकि दोस्तों ये जो इसके जो, जो आज का ये जो न्यूट्रल कैंडल बना है, इसके जो हाई और लो है इसको मार्क करेंगे। अगर कल के दिन इसको क्रॉस करता है तब आप अपनी एक पार्शियल एंट्री ले सकते हैं। अभी भी मैं ये नहीं कहूँगा आप पूरी एंट्री लीजिए, जब एक कोई अच्छा सा रिट्रेसमेंट आ जाए उसके बाद ही ऊपर जाए, तभी इस पॉइंट पे ही आपको अपनी सारी मतलब काफ़ी क्वांटिटी ऐड करनी चाहिए। दोस्तों ये स्टॉक्स में जो है गवर्नमेंट का हमारा कुछ पॉलिसीज़ थी, तो उन्होंने अपना जो भी फ्यूचर प्लान किया है कि हम अपने इंडिया को इलेक्ट्रिकल मतलब से मजबूत करेंगे, ठीक है, इंडिया को, तो उसी की वजह से ये सारे स्टॉक्स में बढ़े हैं। जैसे मैंने आपको टोरेंट पावर भी सजेस्ट किया था, देखेंगे तो आप वो भी काफ़ी अच्छा उसमें मूव आया है। दोस्तों अगला स्टॉक है हमारा ACC का, जिसको हमने काफ़ी पहले डिस्कस किया था, और आप देखिए तो कितना पिक्चर परफेक्ट लेवल पे मैंने आपको बताया था, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे मैंने बताया था। और फाइनली थोड़े दिन ये स्ट्रगल किया, एक बार यहाँ पे ये जो ट्रेंड लाइन थी थोड़ा सा मैं आपको क्लियरली दिखाता हूँ, मैंने आपको इस पॉइंट पे बताया था, यहाँ से थोड़ा सा स्ट्रगल किया, दोबारा से जैसे ही इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया, फाइनली आप देखिए कितना बढ़िया मूव आया है। और उसके बाद में ये अपने वन टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के ऊपर भी आ चुका है। तो दोस्तों अब यहाँ से इस इस स्टॉक में कहीं ना कहीं हमें अब तेज़ी देखने को मिलेगी। फ़िलहाल एक पुल बैक आ जाता है, पुल बैक आने के बाद में अगर आप इसको, आपको ये मिल पाता है तो ये बहुत अच्छी जगह होगी, और अगर आपने इसके BREAKOUT पे ही ट्रेड लिया होगा तो ये डेफिनेटली एक अच्छा अपॉर्चुनिटी था। दोस्तों अगले स्टॉक की बात करते हैं, TATA STEEL के बारे में बात करते हैं। दोस्तों देखिए इसमें भी एक काफ़ी अच्छा सा स्ट्रक्चर बना, मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम में दिखा देता हूँ। दोस्तों काफ़ी दिनों से इस ट्रेंड लाइन का ये प्रेशर ले रहा था ये स्टॉक, फाइनली इसने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया और बैक टू बैक एक अच्छी कैंडल्स भी बनाई हैं। लेकिन अब ये जो लेवल है ना, जहाँ पे अभी ये करंटली है, ये लेवल काफ़ी इसके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है दोस्तों। तो इस लेवल को ब्रेक, अब यहाँ पे दोस्तों कल देखने वाला होता है कि कल ये लेवल निकलते हैं कि क्या यहाँ पे मार्केट का रिएक्शन रहता है, वो सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा। और अगर यहाँ से कल ये ब्रेक होके इस टाइप से निकलता है तो बहुत ही बढ़िया है। और अगर आपने इसी के BREAKOUT पे यहाँ पे ही अगर ट्रेड ले लिया है तो अब इसमें बने रहिएगा आप, नहीं तो अब जब ये लेवल ब्रेक होता है और यहाँ से ऐसे रीटेस्ट करके ऊपर जाता है, हो सकता है थोड़ा pull back, deep pull back भी ले सकता है। तो दोस्तों इन सारी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो इसमें कहीं ना कहीं एक अच्छी तेज़ी आने वाली है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का एनालिसिस बहुत अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आप चैनल में नए हैं तो ज़रूर से चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। दोस्तों मैं एनालिसिस के साथ साथ मैं कई सारी strategies को भी शेयर करता हूँ और साइकोलॉजीज़ के भी कुछ मैंने वीडियोस डाले कि आपको किस तरीके से जो मार्केट के इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको जाननी चाहिए वो सारी मैंने वीडियो धीरे धीरे मैं बना रहा हूँ। तो आप चैनल को ज़रूर से लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में।